दोस्तों जरा आप सोचिए कि अगर आपके शरीर में हड्डिया ना हो और केवल मास हो तो आपका शरीर कैसा होगा? आपकी शरीर की बनावट कैसी हो जाएगी? तो सोचिए ऐसे में आज हम कंकाल से छुटकारा पाने जा रहे हैं. आपको अपनी हड्डियों की जरुरत नहीं है ना तो अब आप सोच रहे होंगे कि आपकी बोनलेस लाइफ स्टाइल कैसी होगी आप जबड़े की हड़ी के बिना कैसे खाएंगे और क्या आपका कंकाल अभी भी विकसित हो रहा है तो आज की हमारी ये विडियो बेहद इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये सोचक पाल, तंत्र हड्डियों, टेंडिन, लिगमेंट्स और काटिलेट्स से बना है ये रक्त कोशिकाओं का उत्पादन कर भंडार करता है और वसा और खनीजों को छोड़ता है और आप जानते हैं आपके शरीर की समरचना का समर्थन करता है लेकिन चिंता ना करें हम इस स्केल ना करें ये बिलकुल ठीक है बस एक गहरी सांस लें लेकिन बहुत गहराई से नहीं क्योंकि पसली के बिना आपके फेफड़े विस्तार करने में सक्षम नहीं होंगे हड्डियों के बिना आपको 24-7 वेंटिलेटर से जुड़े रहने की आविशकता होगी इसका मतलब है कि आप अधिक संक्रमनों के अधीन होंगे क्योंकि आपके वायू मार घमेशे खुले रहते हैं ये सभी प्रकार के खराब किटानूओं को अंदर आने देगा उधारन के लिए एक सामान्य सर्दी जल्दी से निमोनिय बन जाएगी लेकिन जब तक आप स्वस्त भोजन करते है तब तक आपको ठीक रहना चाहिए आप अपने जबड़े की हड़ी के बिना चबा नहीं सकते आपको ऑस्चियो परोसेस जैसी हड़ी से संबंदित कोई भी बिमारी नहीं होगी साथ ही आपको कभी भी कास्ट पहनने के बारे में चिंता करने की जरुवत नहीं है लेकिन क् हड़ियों के बिना विकसित हुए होते तो इसका मतलब ये हो सकता है कि हम कभी समुद्र नहीं छोड़ते और हम मानव जेली फिश की तरह अपना जीवन जीते शायद हम एक एक सो स्केलेटन के लिए विकसित होंगे फिर जैसे जैसे हम बढ़ते हैं हमें बड़े एक सो स्के से हम बढ़े होते हैं हमारी हड़िया हमारे साथ बढ़ती जाती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि आध्यूनिक जीवन वास्तव में हमारी हड़ियों को बदलने का कारण बन रहा है उधारन के लिए अपने सिर के पछले हिस्से को महसूस करें आपकी खोपड़ी के पीछ एक स्पाइक जैसी विशेशता होती है जिसे बाहरी OCCPTAL PROTUBERANCE कहा जाता है लेकिन ये हमेशा नहीं था ये इतना दुरलब हुआ करता था कि हमने 1885 तक इसकी जाँच शुरू नहीं की थी तो ये कहां से आया स्मार्टफोन और टाबलेट के लगातार उप्योग ने स्पाइक को जन दिया है च्योंकि हम अपने उपकर्णों पर ठिके रहते हैं इससे हमारी गर्दन पर दबाब पड़ता है ये उभार खोपड़ी को अतिरिक्त तनाव से निपटने में मदद करता है क्योंकि ये वजन को व्यापक शेत्र में फैलाता है हाइपो फास्फेट सीया नामक एक दुरलव आनुवन्शिक विकार है जो प्रतेक एक लाख शिशूओं में से एक को प्रभावित करता है ये एक ऐसा विकार है जिसके कारण आपकी हड्यां गायब हो जाती है इस विकार वाले मरीजों में शारिये फॉसफेट नामक एन्जाइम की कमी होती है इससे उनकी हड्यां बेहद नाजुक हो जाती है इसलिए वो आसानी से तूट जाती है शुक्र है आज तक डॉक्टर विशेश एंजाइम मुपचार पर काम कर रहे हैं ये हड्डियों को धीरे धीरे वापस बढ़ाने की अनुमती देते हैं जिससे मरीज फिर से हिल सकते हैं तो इससे हमें यही पता चलता है कि हमारे शरीर में हमारी हड्डियां बेहदी महत्वपूर्ण हैं और हम बिना हड्डियों के ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह सकते इसलिए इसका होना बेहद जरूरी है तो दोस्तों आपको वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद